जीवन में हर सफलता प्राब करने वाले वेक्ति को पाज वाते बाज से अवस्ष सीखनी चैए कभी बनना हो तो बाज की तरह बनना तोता मत बनना तोता बोलता तो बहुत है लेकिन ज़्यादा उंचाई पर उड़ नहीं पाता बाज कम बोलता है लेकिन जब उड़ने की छमता बाज की सबसे ज़्यादा होती है जब उचाये पर उड़ने की बात आती है बाज सब पक्छियों को पीछे छोड़कर उचायों पर उड़ता है बाज बागी पक्छियों का राजा होता है तो हमें बाज से बाच बाते और शेशिकनी जाईए बाज हमेशा अकेला उड़ता है अपने किसी बच्चे या दूसरे पक्षी के साथ नहीं उड़ता इससे हमें ये शिख मिलती है हमें पुटी शोच वाले निगेटिव विचार वाले वेक्तियों से हर्स में दूर रहना चाहिए यह वही समय होता है जब हम अपने आपको अकेले में भैचानते हैं अपने आपको अकेले में जानते हैं हमें अपने आपको पहिचान कर अपने लक्ष की और हर्ज में अगरसर होना चाहिए दूसरी बात आज सिकार को पांच किलोमेटर दूर से देख लेता है इससे हमें यह शीख मिलती है यह अपना एकदम क्लियर होना चाहिए कईसी भी मुशिवत क्यों ना आजाए जिए मत हटो लक्ष को पना क्लियर रखो इसरी बात बाच कभी मरे हुए सिकार को नहीं खाता इससे हमें यह सीख मिलती है जो समय बीत किया जो बुरा समय हमारे जीवें में था वो बीत किया उसे वहीं छोड़ दो उसे याद करके दुखी मत हो अपने आने वाले समय के बारे में सोचो आगे की और सोचो अपने वरतमान के बारे में सोचो कि जो विक्ति वरतमान में जीता है उसका आने वाला समय भी बहुत अच्छा होता है चोथी बात आंधिया आने पर बाच को बहुत मज़ा आता है वाugě छोटे छोटे जो पक्छी है वो आंधियतू फानाने पर डर के छुप जाते हैं लेकिन बाच और उचायो उड़ता है आंधिया आने पर और उचायो पूढ़ने लगता है से हर विक्तियों के सीख लेनी चाहिए बड़ी से बड़ी मुसीबत आने पर पुश का शामना निडड़ता से करो बाज की तरह पुशोर को भैचानो अपने लक्ष की और हमें साग्रसर हो और जीवार बाज अपने बच्चों को घोसले में रखता जरूर है लेकिन घोसले की उनरम घास हटा देता है क्योंकि अपने बच्चों को comfort zone में नहीं रखना चाहता तो हमें मुश्यों को जरूर शीखना चाहिए हर विक्तियों को शीखना चाहिए कि हमें comfort zone से निकलना ही पड़ेगा जब तक आपने comfort zone में बैठे हैं आप अपने लक्ष को नहीं पा सकते हैं हम अपने जीवन में risk लिए नहीं पड़ेगा यदि आप जीवन में कुछ करना चाहते हैं आपको risk लिए नहीं पड़ेगा आप अपने comfort zone से बाहर निकले आप तो मनुश्य हैं बात से हम यह पांच बात और शेखनी चाहिए और अपने जीवन में कुछ उतारनी चाहिए नवास दोस्तों लाइक और सब्सक्राइब और शेकरें और वीडियो को हम सामने लाते रहेंगे